Hello everyone, welcome back to my channel MPPSC notes. आज का हमारा टॉपिक है quantitative tools. इस वीडियो में मैं आपको पांच टाइप के quantitative tools के बारे में बताऊंगी, जो कि हैं, फर्स्ट है loan to value ratio, second है डाउन पेमेंटिंग सिस्टम, थर्ड है moral suasion, फोर्थ है direct action एंड फिफ्थ है rationalization of credit. अगर आप quantitative tools के बारे में भी पढ़ना चाहते हैं, मैंने उस पर भी वीडियोस बनाई थी, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी उसकी playlist की। सो, बिना कोई फर्दर डिले किए let's get into the video. सबसे पहले हम देख लेते हैं कि loan to value ratio क्या होता है। ये एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जिसके थ्रू आरबीआई क्रेडिट्स को कंट्रोल करता है। वो कैसे कंट्रोल करता है वो अपन देख लेते हैं। आप किसी भी चीज़ के ऊपर अगर लोन लेते हैं तो आप कुछ गिरवी रखकर उसके बिहाफ में लोन लेते हैं, तो वो जो गिरवी रखी हुई चीज़ है उसके बिहाफ में आपको कितने परसेंट लोन मिलेगा ये आरबीआई डिसाइड करता है। इसी को बोलते हैं loan to value ratio. Second है down paymenting system. Down paymenting system के बारे में तो हम सबको आजकल पता ही है क्योंकि ये इंडिया में बहुत ज़्यादा यूज हो रहा है। इसी के कारण हमारी जो economy है वो अच्छे से ग्रोथ कर पा रही है, क्योंकि इसमें क्या होता है कि जब आप कुछ चीज़ परचेस करते हैं तो उसका कुछ परसेंटेज आप वहाँ पर डाउन पेमेंट के रूप में पे कर देते हैं और बचा हुआ जो परसेंटेज रहता है उसको आप फाइनेंस करवा लेते हैं। इसी को कहते हैं डाउन पेमेंटिंग सिस्टम। इसी में ये जो परसेंटेज डिसाइड करता है ये आरबीआई डिसाइड करता है कि कितना परसेंट डाउन पेमेंट करवाना है और कितना परसेंट फाइनेंस करवाना है। ये सब कुछ आरबीआई के हाथ में होता है। ये डाउन पेमेंटिंग सिस्टम के कारण हमारी जो डिमांड है वो इंक्रीज होती है, क्योंकि जितना कम डाउन पेमेंट होगा उतना हायर लोन ले सकते हैं लोग, उतना ही हायर लोन डिस्ट्रीब्यूशन होगा और उतना ही लिक्विडिटी जो होगी वो इंक्रीज होती है। इसीलिए मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला था ये हमारी economy को ग्रोथ करने में बहुत हेल्प करता है। अब देख लेते हैं कि moral suasion क्या होता है। moral suasion ये होता है कि जब आरबीआई इनफॉर्मल तरीके से बैंकों को लोगों की मदद करने के लिए आगे आने को कहती है तो उसे कहते हैं moral suasion. अब देख लेते हैं कि direct action क्या होता है। जब moral suasion फेल हो जाता है तो आरबीआई के पास ये पावर भी रहती है कि वो बैंकों के ऊपर direct action भी ले सकते हैं। इनमें इंक्लूड होता है कि वो कोई से भी बैंकों के एक्शन को कैंसिल कर सकते हैं, पेनल्टी लगा सकते हैं, फाइन लगा सकते हैं एक्सेट्रा। आरबीआई को ये पावर देता है बैंकिंग एंड रेगुलेशन एक्ट 1949। इसी से आरबीआई को पावर मिलती है कि वो बैंकों के ऊपर कोई सा भी किसी भी तरीके का direct action ले सकता है। इसके बाद हम देख लेते हैं rationalization of credit. इसको हम समझ लेते हैं एग्जाम्पल के साथ। मान लीजिए एक पर्सन है, उसे बाहर फॉरेन टूर के लिए घूमने जाना है, तो वो बैंक के पास लोन लेने आता है कि मुझे लोन दे दीजिए, मुझे बाहर घूमने जाना है। तब मान लीजिए बैंक उसको 15% के हिसाब से, इंटरेस्ट के हिसाब से लोन दे देता है। वहीं दूसरा पर्सन आता है, वो उससे बैंक से लोन मांगता है कि मुझे एजुकेशन के लिए लोन चाहिए है, मुझे एजुकेशनल लोन दे दीजिए। तो एजुकेशनल लोन का परसेंटेज मान लीजिए 8% है, तो बैंक किसको प्रायोरिटी देगा?
नॉर्मल पर्सन को, पर्सन ए को, क्योंकि उससे बैंक को ज़्यादा इंटरेस्ट मिलेगा बजाय एजुकेशनल लोन के। इसी कारण से आरबीआई ने एक प्रायोरिटी सेक्टर बना दिया है, जिस प्रायोरिटी सेक्टर के अंदर कुछ टाइप के लोन्स आते हैं, for example educational loans, home loans, minority loans etcetera. ये सारे लोन्स ऐसे लोन्स हैं जो हमारी इकोनॉमी को डेवलप करने में मदद करते हैं, क्योंकि लोग पढ़ेंगे तभी तो आगे बढ़ेंगे, घर बनाएंगे तभी तो इकोनॉमिक ग्रोथ होगी। इसीलिए आरबीआई ने गाइडलाइंस बना दी है कि आपको प्रायोरिटी सेक्टर में एक साल में कम से कम 40% लोन्स देने होंगे, बचे हुए आप दूसरे सेक्टर में दे सकते हैं। इसी में अगर कोई फॉरेन बैंक है एंड उनकी 20 से कम ब्रांचेस इंडिया में है तो उनको 32% लोन प्रायोरिटी सेक्टर में देना पड़ेगा। अगर ये परसेंटेज फुलफिल नहीं होता है तो बचा हुआ जो परसेंटेज होता है, लाइक 40% प्रायोरिटी सेक्टर को देना था, अगर बैंक 30% ही दे पाया तो बचा हुआ जो 10% है वो बैंकों को गवर्नमेंट के आरआईडीआई फंड में डालना पड़ता है। ये जो आरआईडीआई फंड है ये नाबार्ड मैनेज करता है। तो गवर्नमेंट के फंड में अगर पैसा डालेंगे तो वो 10-15 साल के लिए अटक जाएगा, क्योंकि गवर्नमेंट के काम होते हैं रोड बनाना, इकोनॉमी को मैनेज करना, इंफ्रास्ट्रक्चर सुधारना, उसमें टाइम लग जाता है। इसीलिए फिर बैंक मजबूरी में प्रायोरिटी सेक्टर को इतना परसेंट लोन देती है। अगर लोग नहीं भी आते हैं उनसे पैसे लेने, तब भी बैंक ढूंढ ढूंढ के लोगों को उतना परसेंट फुलफिल करती है। तो ये थे सारे quantitative tools. अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए and for more videos on MPPSC please subscribe my channel. Thank you.